हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत हैं अमारे इस नए कुर्स के नए वीडियो में जिसका टाइटल है create api routes मैं हूं सेंज है इस वीडियो क्या helps है, हम उन अभी routes को create करने वाले हैं हम हमें इस api के दुर्ण हो अगर आप चेनल पर नए हो subscribe नहीं किया है को मिलती रहे सो लास्ट वीडियो सेशन में गाईज हमने एपिय कंट्रोलर एस वाल एस एपिय मॉडल को साथ अप किया था इस वीडियो सेशन में जितने भी राउट्स जो हमें रिक्वाइड है जो एपिय डेवलपेंट के दौरार हम यूज करने वाले हैं हम उनको इस यह वो फाइल है जिस फाइल के हैल से हैं अपने राउट्स को कौन्फिगर कर सकते हैं सो यहां पर हमारे पास एक डिफॉल्ट जने डाउट है जब हमने एप्रिकेशन को इंस्टॉल किया था बाइडिफॉल्ट यह राउट प्रोवाइड था अब हम उपन करने वाले हैं अपने API कंटॉलर को सो मैं जाओंगा एप कंटॉलर और यह रही हमारी फाइल API कंटॉलर टॉट पी जैसा कि हमने डिस्कस किया कि हमारे पास API कंटॉलर के अंदर जितनी भी मैथर्ट होंगे हम उनको हिट करेंगे यूजिंग और रिक्वेस्ट टाइप फॉर एक्जामपल जैसे कि हमारे पास जो एक इम्पोष ताइप है हम इसे हिट करेंगे उसिंग पोस्त किरेंगे अगर मैं बात करूँ लिस्ट इंप्लॉई इसे हम हिट करने वाले हैं गेत रिक्वेस्ट को यूज करके तो इसी तरीके से जितने भी मैथर्ट हमारे इस API कंटॉलर में अंव सभी राउट में API as a prefix यूज़ करने वाले हैं अब यह कौन सा concept है मैं जाओंगा slide पे open करूंगा new tab for example अगर मैं बात करूं add employee हमारे पास suppose add employee route है तो उस route के पहले हम यूज़ करने वाले हैं API as a prefix और यहां पर होगा हमारा example.com it means project URL so HTTPS so यह है हमारा project URL उसके बाद हम use करेंगे API as a prefix और यह होगा हमारा route name so इसी तरीके से यह है add employee की अगर मैं बात करूं list employee so project URL API और यह होगी हमारे list employee for single employee API और यहां पर type करने वाला हूँ single employee पत इस route को create करने के वक्त अगर मैं जाओं एडिटर पे अगर आपको याद हो तो single employee means जो method हमने define किया था उस method के अंदर हमें एक employee ID जो कि हमें URL में पास करना है so यह हमारा API URL हम अपने URL में पास करेंगे something like this 23 हम मार लेते हैं यह employee ID है so उसी तरीके से यह है हमारे single employee अब मैं बात करूंगा next हमारे जो API URL होगी वो होगी update employee इसके वे URL में हम employee ID पास करेंगे और जो final हमारा API URL होगा वो होगा delete employee so delete hyphen employee और इसके वे URL में हम एक employee ID पास करना होगा so इस तरीके से कुछ हमारे जो routes की settings होगी जो routes को configuration होगा हमें कुछ इस तरीके से define करना है मैं जाओंगा editor में routes.phv file और सबसे पहले हमें group create करेंगे group in the sense जैसा कि हमें discuss किया कि हमें API as a prefix use करना है so इस prefix को create करने के लिए हम routes के group concept को use करने वाले हैं so यहाँ पर define करूंगा मैं routes मैं use करूंगा group method और इसके अंदर मैं pass करने वाला हूँ अपने prefix variable name जो की API है next हम define करेंगे callback function और इस callback function के अंदर हम pass करेंगे routes object अब इस block के अंदर यह जो हमारा callback function है इस callback function के अंदर हम उन सारे routes को define करेंगे जो हमें API development के दौरान use करनी है तो यह होगी routes सबसे पहले हम use करने वाले है post request type post request type और यह जो request type हम use करेंगे वो होगी हमारी add employee method के साथ मैं इस method को copy करूंगा मैं जाओंगा routes.php सबसे पहले हमें पास करना है अपने route के नेम को इस case में जो हमारी route का नेम है वो है add-employ यहाँ पर पास करने वाला हूं मैं add-employ next parameter हमें पास करना है अपने controller और उसकी method के नेम को सो हम use करने वाले है API controller और उस API controller की अंदर से जो method यूज़ करने वाले है वो है add-employ सो successful तरीके से हमने अपना first route create कर लिया है अब मैं बात करूंगा अपने second route की मैं इसे copy करूंगा paste करूंगा सो जो second route है हमारी पास वो है list employee मैं इसे copy करूंगा और add-employ के जगह मैं type करने वाला हूं list-employ और जब भी हम इस route को call करेंगे यह hit करेगी हमारे list employee method को और इस method को जब भी हम hit करने वाले हैं तो हम request type use करेंगे get request type सो यहाँ पर जो method करने वाला हूं वो है get method यह है हमारा route list-employ और जो हम method use करने वाले है अपने API controller class के अंदर वह है लिस्ट इंप्लॉई So successfully हमने अपना second route register कर लिया है using get method इसी तरीके से मैं third route को create करने वाला हूँ और जो हमारी third route होगी वो है single-employ मैं इसे copy करूँगा editor पर जाऊँगा single-employ और जब भी हम इस route को call करेंगे यह hit करेगी हमारी get single-employ method को चोकि use करेगा get method So यह perfect है मैं इसे copy करूँगा get method route name उसके बाद API controller और API controller class के अंदर से जो method कॉल करने वाले हैं वो है get single-employ एक और बात जब भी हम इस route को hit करने वाले हैं हमें पास करना है employee id So इस id को हम कैसे define करेंगे So मैं जाओंगा अपने इस syntax में अपने इस route में और मैं पास करने वाला हूँ forward slash placeholder यूज़ करने वाले हैं num इसका मतलब after forward slash हमारे पास एक variable होगा हमारे पास एक value होगी और वो होगे numeric value इस value को qr में पास करने के बाद हमें उसे access भी करना है तो हम जाएंगे अपने method के अंदर means routes definition के अंदर और यहाँ पर करेंगे get single employee dollar one अब यह dollar one क्या है dollar one एक placeholder value है जो indicate कर रहा हमारे numeric value को so यह हमारे single employee API route अब मैं इसे copy करूँगा paste करूँगा जो next route है हमारे पास हो है update हाइफन employee मैं इसे copy करूँगा editor पर जाऊँगा paste करूँगा so update हाइफन employee जब भी हम इस route को hit करेंगे यह call करेगी update employee method को और यह method को जब भी हम hit करेंगे so उस वक्त हमें use करना है put request type so मैं इस method को copy करूँगा routes.php पर जाऊँगा और मैं यहाँ use करने वाला हूँ put method उसके बाद यह होगा हमारा update हाइफन employee और API controller से जो हम use करने वाले हैं वो है update employee method इस route को भी call करते वक्त हमें एक employee ID पास करना है अपने URL में so जो syntax है हमारा वही forward slash numeric it means numeric value और उस value को हम access करेंगे अपने इस update employee method के अंदर so dollar one is the placeholder next है final जो route हम create करने वाले हैं वो है routes और हम use करने वाले हैं delete method और अगर मैं बात करूँ route के बारे में so यहाँ पर है delete hyphen employee मैं इसे copy करूँगा paste करूँगा और हम call करने वाले हैं अपने API controller class के अंदर से अपने delete employee method को so मैं इसे copy करूँगा paste करूँगा और यहाँ पर भी इस route को means call करते वक्त हमें employee ID pass करना है so forward slash colon num it means numatic value अब हम इस value को अपने इस method में access करेंगे तो हम यहाँ पर एक placeholder define करने वाले हैं that is dollar one in case अगर आपके API URL में अगर दो value है something like this तो आप उनको access करते वक्त दो placeholders define करोगे something dollar two इसका मतलब जो dollar one है वो placeholder value है for this num value first value के लिए जो dollar two है वो है second value के लिए बट यहाँ पर हमारे API development need के according हमें एक ही value pass करनी है so यहाँ पर single value and dollar one so successfully हमारे पास सारे routes create हो चुके हैं जो हम इस API development process के दोरान हम use करने वाले हैं so हम इसे कैसे call करेंगे for example अगर मैं बात करूँ add employee के बारे में तो मालेते हैं यह जो API development course है यह जो project है हम live server पर deploy किया है और जो domain name हमारा for example example.com so हम इसे call करेंगे example.com forward slash API forward slash add-employ so इसी same pattern से हम सभी routes को call कर सकते हैं इस case में भी अगर हमने project को deploy किया है example.com पर so example.com forward slash API क्योंकि हमने API group यूज किया है API as a prefix यूज किया है forward slash और हम call करेंगे list-employ उसी तरीके से अगर मैं बात करूँ अपने single employee के बारे में सो इसका जो route होगा वो होगा example.com API single employee और यहां पर हमें एक value पास करनी है जो के numeric type का होगा something 45 या 55 जो employee ID है so successfully हमने इस वीडियो के help से सभी routes को create कर लिया है जो हम इस API development process के दुराण use करेंगे अब रहे methods के definition के बारे में so अभी फिलाल हमारे कोई method defined नहीं है सिर्फ उनके structure को create किया है so आने वाले वीडियो में हम इनके development process और इनके logics इनके functionality के बारे में discuss करेंगे so for this video session guys thank you for watching and have a great day